नमस्कार, मैं Rakesh Kumar, motivational speaker and business coach. दोस्तों, भौतिक विज्ञान का एक सिद्धांत है law of conservation of energy. दोस्तों, law of conservation of energy मतलब ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। तो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत यह बताती है दोस्तों कि ऊर्जा को ना ही बनाया जा सकता है और ना ही मिटाया जा सकता है, बल्कि इसको एक अवस्था से दूसरी अवस्था में स्थानांतरित या बदला जा सकता है। इसको ऐसे समझ सकते हैं, मान लीजिए किसी प्रोडक्ट की कॉस्ट या प्राइस जो है वो दस रुपये है। घर से जब आप दस रुपये लेकर निकलते हैं यह सोचकर कि मुझे उक्त प्रोडक्ट को खरीदना है या खरीदना ही है, बिना उसके मेरा काम चलने वाला नहीं है। क्या होता है, जब आप घर से निकलते हैं, रास्ते में कहीं आपको आइसक्रीम वाला मिल गया तो आप क्या करेंगे, आप सोचेंगे चलो पाँच रुपये का आइसक्रीम ले लेता हूँ या बर्फ़ ले लेता हूँ, जो भी है। और फिर जब आप बर्फ़ ले लेते हैं या आइसक्रीम खा लेते हैं तो आपके पास बचता है सिर्फ पाँच रुपये। और जब आप दुकानदार के पास जाते हैं, उससे बोलते हैं मुझे उक्त प्रोडक्ट दीजिए या यह प्रोडक्ट दीजिए या यह सामान दीजिए, जब वह देता है, आपके सामने रखता है तो बोलता है दस रुपये दीजिए। तो फिर क्या होता है, आप बोलते हैं मेरे पास दस रुपये नहीं है, मेरे पास तो पाँच रुपये है। फिर वह क्या करता है पता, वह कहता है कि तुम्हें यह सामान लेना ही लेना है। तो वह क्या कहता कहेगा कि फलाना मेरा काम कर दो या इस काम को तुम इस सामान को यहाँ उठा दो या इस सामान को इधर रख दो। उसमें क्या होता है, आप वहाँ एनर्जी लगा रहे होते हैं और उस एनर्जी हो सकता है जो आप उसका काम करके दे रहे हो उसके लिए उसने किसी मजदूर को रखा हो या किसी को बुलाया हो उस, उस काम को करने के लिए, जो वह उसको पाँच रुपये देता। दोस्तों, वह पाँच रुपये का काम आपने उसका कर दिया, फिर क्या होता है, वो आपको वह प्रोडक्ट दे देता है। तो मतलब यह है कि एनर्जी आप कहीं ना कहीं से लगा रहे होते, चाहे वो पैसे के रूप में या ताकत के रूप में या अपने वर्क के रूप में। दोस्तों, अक्सर करके विद्यार्थी इस सिद्धांत को फॉलो ही नहीं करते हैं अपनी लाइफ में, उनको यह पता ही नहीं होता। दोस्तों याद रखिए, हर एक पावर की, हर एक ताकत की अपनी एक एनर्जी होती है। यही हमारे लाइफ में होता है, यही हमारी शिक्षा में होता है, यही हमारी परीक्षा में होता है। जिस भी पेपर या जिस सब्जेक्ट की जितनी हमें ज़रूरत होती है अभ्यास करने की, जितने हमें पढ़ने की ज़रूरत होती है, हम उसको उतना ध्यान नहीं देते हैं। हमारा ध्यान इधर उधर बटा हो रहता है या हम कहीं अन्य कार्यों में लगे होते हैं। इसलिए अक्सर करके हम क्या हो सकते हैं, असफल हो जाते हैं, या यूँ कह सकते हैं हम एक मनचाहा रिजल्ट प्राप्त नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, इसके लिए आचार्य chanakya ने पांच ऐसी चीज़ें बताई हैं, यदि आप उसको फॉलो करते हैं तो यकीन मानिए आप कभी असफल होंगे ही नहीं, आप हमेशा सफल होंगे। दोस्तों, chanakya जो सबसे ज़रूरी और पहला कर्तव्य मानते हैं या पहली चीज़ बताते हैं वह है नैतिकता। दोस्तों, अक्सर करके जब बालक बड़ा हो जाता है या वयस्क हो जाता है तो उसके अंदर अक्सर करके अनैतिकता की भावना आ जाती है। अगर उसने अपनी अनैतिकता की भावना पर काबू पा लिया, अपनी काम वासना पर काबू पा लिया, तो यह उसकी पहली सीढ़ी होती है, या यूँ कह सकते हैं उसने नींव डाल दिया है कामयाबी का।
वहीं आचार्य chanakya दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट बताते हैं, जो कहते हैं एक विद्यार्थी में यह चीज नहीं होना चाहिए, वह है क्रोध। दोस्तों अगर हम क्रोध करेंगे, क्रोध से हमारा मानसिक विकास रुक जाता है, मान मानसिक रूप से हम अवसादग्रस्त हो जाते हैं, हम क्रोध में अन, अनैतिक कार्य कर देते हैं या कुछ गलत कार्य कर देते हैं, जिसकी वजह से उस उक्त वस्तु पर या उस पेपर पर या उस सब्जेक्ट पर उतना समय नहीं दे पाते हैं, क्योंकि हमारा तो सारा एनर्जी क्रोध में ही निकल गया या क्रोध ने ही ले लिया। वहीं तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे ज़रूरी बोलते हैं या जो एक उस छात्र में या जो एक विद्यार्थी में नहीं होना चाहिए, वह है लालच। वो बोलते हैं हमें अधिक लालच करने की ज़रूरत नहीं, अगर आपको लालच करना है तो आप अपनी कार्यों पर लालच कीजिए, आपकी अपनी पढ़ाई पर लालच कीजिए, आप अपने विजन पर लालच कीजिए कि उस विजन को या उस लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको कितना समय लगेगा, कितनी जल्दी से आप प्राप्त कर लें, यह एक छात्र में होना बहुत जरूरी होता है। तो लालच एक बहुत बुरी बला होती है, यह आचार्य chanakya कहते हैं। वहीं आचार्य chanakya चौथी जो सबसे इंपॉर्टेंट बताते हैं दोस्तों, वह है संतुलित आहार। एक छात्र के लिए जो बहुत जरूरी होता है वह संतुलित आहार। दोस्तों जब संतुलित आहार की बात आती है तो संस्कृत का एक श्लोक है, काक चेष्टा बको ध्यानम स्वानिद्रा तथैव च अल्पहारी गृहस्थ त्यागी विद्यार्थिना पंचलक्षणा। दोस्तों उसी में से एक चीज का जो सबसे ज्यादा वो फोकस करते हैं कि एक विद्यार्थी बहुत ज्यादा खा लेता है तो वो उसको निद्रा आ जाती है, वह पढ़ाई नहीं कर पाता है और वो सो जाता है। तो एक विद्यार्थी को अल्पाहारी होना चाहिए, उसको एक हेल्दी भोजन लेना चाहिए, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं। वहीं पांचवा आचार्य chanakya जो एक विद्यार्थी के लिए बहुत ज़रूरी बताते हैं कि एक विद्यार्थी को साधारण होना चाहिए, साधारण दिखना चाहिए, मतलब बहुत श्रृंगार नहीं करने की ज़रूरत होती है, बहुत मेकअप करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आप अपना मैक्सिमम समय अपने श्रृंगार अपने मेकअप पर दे देंगे तो आप पढ़ेंगे कब। तो एक विद्यार्थी के लिए यह जरूरी है कि वह एक साधारण व्यक्ति के रूप में या साधारण जीवन या बहुत ज़्यादा इधर उधर की चीज़ों का श्रृंगार ना करें। तो यह पांचवी चीज़। वहीं छठा जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है एक विद्यार्थी के लिए वह होता है खेलकूद। जी हाँ दोस्तों, एक विद्यार्थी हो जो होता है, एक विद्यार्थी के लिए ज़रूरी होता है कि वह खेलकूद में भी भाग लेगा। यदि खेलकूद में भाग लेगा तो उसका स्वास्थ्य सही होगा, उसका हेल्थ सही होगा। हमेशा याद रखिए कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए ज़रूरी है कि आप खेल कूद में भाग लें, इधर उधर की चीज़ों में अपना समय व्यर्थ ना करें। तो ये छह ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें या छह ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि यदि कोई विद्यार्थी अपने जीवन में अपना लेता है, अपने जीवन में उतार लेता है, तो यकीन मानिए दोस्तों वह सफल बहुत जल्दी होगा, उसको सफलता मिलने में देर नहीं लगेगी, ऐसा chanakya कहते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।